ओह, आज बाहर बहुत गर्मी है, लेकिन मेरी पॉप्सिकल पिघलकर नीचे जा रही है। मुझे आश्चर्य है, पॉप्सिकल मेरे हाथ से नीचे पिघलते हुए क्यों बह रही है? ये क्या है टैप? आइसक्रीम ट्रक में जाते हैं और किसी एक्सपर्ट से पूछते हैं। ये एक अच्छा आइडिया है। मुझे खुदाई करने वाले बत्तख और पंखों की आवश्यकता होगी। पंख और खुदाई करने वाले बत्तख के पैर तैयार हैं। ब्लिप्पी, स्टेशन को एक्टिवेट करो। ब्लिप्पी मोबाइल रोमांच के लिए तैयार है। आओ जाने कि मेरा पॉप्सिकल हमेशा मेरे हाथ से नीचे क्यों पिघलता है। हम छोटे हो रहे हैं। वाह, हम आइसक्रीम ट्रक में पहुंच गए।
हाय, इस ट्रक में आपका स्वागत है। मैं शेरी पॉप हूँ। मुझे खुशी है कि आप आए।
हेलो शेरी, मैं ब्लिप्पी हूँ। मैं सोच में पड़ गया हूँ कि मेरी पॉप्सिकल नीचे क्यों बहती है।
<laughs> मुझे पता है क्यों, लेकिन सबसे पहले हम ठंड का मजा उठाते हैं।
बिल्कुल। वूहू, हम आइसक्रीम बोर्डिंग कर रहे हैं।
<laughs> हम स्प्रिंकल से होते हुए स्लाइड कर रहे हैं।
अब हम चॉकलेट में स्नॉर्कलिंग कर रहे हैं। शेरी, क्या तुम पिघल रहे हो?
हाँ, मैं पिघल रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत गर्म हो गया हूँ, लेकिन मैं फ्रिज में ठंडा हो जाऊंगा और मैं ठीक हो जाऊंगा। बर्फ की ठंडक।
अंदर कैसा लग रहा है शेरी?
यहाँ बर्फीली हवा है और अब मैं सेट हो गया हूँ। <laughs>
वो ऐसा लग रहा है कि अंदर तो काफी ठंड है।
हाँ, तुमने सही कहा ब्लिप्पी, मेरी तरफ फ्रोजन डेजर्ट होना काफी कूल है। मेरा तापमान लगभग 32 डिग्री फ़ारेनहाइट 0 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। अगर मैं ऐसे ही ठंडा रहा तो बिल्कुल पिघलूंगा नहीं।
जानकर अच्छा लगा। मैं देख रहा हूँ तुम मेरे पॉप्सिकल की तरह हो। जब ये फ्रीजर से बाहर था और ब्लिप्पी मोबाइल की गर्मी से मेरे हाथ पर पिघल गया।
तुम्हारी पॉप्सिकल को भी यहाँ की सैर करने आना चाहिए था।
तुम सही कह रहे हो। इसका मतलब है कि हमारे पास मेरे प्रश्न का उत्तर है। मेरा पॉप्सिकल मेरे हाथ में क्यों पिघल जाता है? ऐसा इसलिए है क्योंकि पॉप्सिकल बहुत गर्म होने पर पिघल जाएंगे, इसलिए हम उन्हें फ्रीजर में रखते हैं। उत्तर अपलोड करो टैप। शेरी, पूरी जानकारी देने के लिए तुम्हारा धन्यवाद। ये था एकदम कूल। <laughs>
<laughs> ठंडे रहो ब्लिप्पी।
Bye bye.
ओह वाह, यह मधुमक्खी काफी व्यस्त लगती है। देखो वो वाली भी और टैब वो भी। ये सब कितनी बिजी हैं, <laughs> बस एक को छोड़कर। ये मधुमक्खियां शहद बनाने में लगी हैं। आखिरकार मधुमक्खियां शहद कैसे बनाती हैं? हाँ, चलो मधुमक्खियों के छत्ते में चलते हैं। मुझे विंग्स और एक्सकेवेटर आर्म चाहिए होंगे। Wings, excavator arms confirmed. Blippi station को एक्टिवेट किया जाए। ब्लिप्पी मोबाइल रोमांच के लिए तैयार है। अब हमें बस मधुमक्खी की तरह बनना है और हमें छोटे होने की जरूरत है। हम छोटे हो रहे हैं। तुम सही कह रहे हो टैब, मधुमक्खी ने अपनी जीभ फूल में डाल रखी है। हे, मेरा नाम है ब्लिप्पी, ये टैब है। मैं बस सोच रहा था कि तुम शहद कैसे बनाते हो।
हाय ब्लिप्पी, मैं बिजोन हूँ। शहद, हाँ, यही मधुमक्खी का घर है। मैं इस रस को पीने के लिए अपनी जीभ का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तरह हम मधुमक्खियाँ शहद बनाना शुरू करती हैं। चलो अब हम घूमते हैं। चलो मेरे साथ चलो छत्ते में। जल्दी चलो, बहुत सारी मधुमक्खियाँ काम कर रही हैं। ये एक फैक्ट्री जैसा है। <laughs>
बिजोन, क्या ये सब रस चबा रहे हैं?
हाँ जरूर, चबाना होगा, हम सब यही करते हैं। चबाने से शहद गाढ़ा हो जाता है, बहता शहद नहीं हो सकता। हाँ? <laughs> मतलब रनी Honey नहीं चाहिए।
<laughs> और जब आप रस चबाते हैं तो शहद बनता है।
नहीं नहीं, देखने के लिए और भी बहुत कुछ है। हम चबाते हैं, फिर हम निकलते हैं। रस हमारे पेट में जाता है, फिर वो शहद बन जाता है, फिर हम उसे छत्ते में डाल देते हैं।
मधुमक्खी का छत्ता?
हाँ, हम शहद को छत्ते में जमा करते हैं।
क्या मैं थोड़ा सा शहद चख सकता हूँ?
ओ दोस्त, ये अजीब सा लग सकता है, लेकिन हमारे पंख फड़फड़ाते हैं, जिससे कि शहद गाढ़ा बनता है।
वाह! हाँ टैब, मुझे मेरे सवाल का जवाब मिल गया कि मधुमक्खियां शहद कैसे बनाती हैं। फूलों से उन्हें रस मिलता है जिसे वो चबाती हैं। इसे वो पेट में स्टोर करके फिर वो शहद को छत्ते में डालकर उसके ऊपर पंख फड़फड़ाते हैं। उत्तर अपलोड करो टैब। बाय बिजोन, हमें मधुमक्खी और शहद के बारे में बताने के लिए धन्यवाद। <laughs>
<laughs> बाय।
ये!
वाह, उछलती हुई रेत के टीले, यहाँ तक कि बाउंसर भी। वाह, क्या अद्भुत रेत का महल है। लहर आ रही है। ओ नहीं, उस लहर और महल का कोई मुकाबला नहीं था। मुझे आश्चर्य है, क्या मैं एक रेत का महल बना सकता हूँ जो बह नहीं पाए? <laughs> हाँ, तुम सही हो टैप। पता लगाने का एक ही तरीका है। मुझे अपना खुद का एक रेत का महल बनाने की जरूरत है। मुझे खुदाई करने वाले हाथ और मकड़ी के पैरों की आवश्यकता होगी।
खुदाई करने वाले हाथ, मकड़ी के पैर तैयार।
ब्लिप्पी स्टेशन को एक्टिवेट किया जाए। ब्लिप्पी मोबाइल कार्रवाई के लिए तैयार है। चलो एक रेत का महल बनाते हैं जो बह नहीं पाएगा। अब हमें खुद से रेत के महल का आकार बनाने की जरूरत है। हम छोटे हो रहे हैं। उस ठंडी समुद्री हवा को महसूस करो टैप। वाह!
हेलो, मैं हूँ केकड़ा और मेरा नाम है क्रैबी। आपसे मिलकर खुशी हुई। अच्छा क्रीकी, मुझे अपनी ताकत का कोई अंदाजा नहीं।
हेलो क्रैबी, मैं ब्लिप्पी हूँ और ये है मेरी ब्लिप्पी मोबाइल।
मुझे ये काफी पसंद आया। तो क्या तुम मजे के लिए इस पर सवार हो?
सही कहा क्रैबी, मैं यहाँ आया ही इसलिए हूँ कि ऐसा रेत का महल बना सकूं जो पानी से बह ना सके।
तुम बिल्कुल सही केकड़े के पास आए हो। मैं खोदता हूँ और महल बनाता भी हूँ। मैं मदद कर सकता हूँ ब्लिप्पी।
बढ़िया।
तो पहली चीज जो हम करने जा रहे हैं वो एक मोट बनाना। यह गड्ढे के लिए एक फैंसी शब्द है। गड्ढे की वजह से पानी उसमें चला जाता है और उसके पीछे जो कुछ है उसे नहीं बहा पाता है। तो चलो खोदते हैं। खोदो खोदो खोदो, खोदो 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 खोदो।
वाह, क्या गड्ढा बनाया।
चलो अब रेत का महल बनाते हैं।
तुम सही हो टैप, हमें एक फावड़ा चाहिए।
काम खत्म, महल तैयार है।
तुम पहले ही बना चुके हो।
और हमारा गड्ढा बिल्कुल सही बना है। मोट वो गड्ढा है जो हमने रेत के महल के चारों ओर बनाया है।
अच्छा गड्ढा और रेत का एक सुंदर महल। लहर आ रही है। खाई ने काम किया क्रैबी। इसका मतलब है कि मुझे मेरे प्रश्न का उत्तर मिल गया। क्या मैं एक रेत का महल बना सकता हूँ जो धुलता नहीं है? मैं पानी रोकने के लिए इसके चारों ओर एक गड्ढा बना सकता हूँ। उत्तर अपलोड करो टैब। Thanks Krabby.
बाद में मिलते हैं ब्लिप्पी, काम करते रहो। <laughs>